Everyone, once again welcome back on your YouTube channel Dangi Academy. तो फ्रेंड्स, आज के video में आपको में आप देखने वाले हैं कंप्यूटर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपको कॉम्पिटिशन एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू एग्जाम्स में काफ़ी हेल्प करने वाले हैं। तो इससे पहले भी मैं आपको कंप्यूटर, मैनेजमेंट, साइंस, इंग्लिश और मैथ्स के क्वेश्चन भी प्रोवाइड करवा चुकी हूँ। तो आपने यदि तो यदि आपने अभी तक उन video को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स और साथ ही आपको प्लेलिस्ट में भी उनकी लिंक मिल जाएगी, तो वहाँ बॉक्स में उनकी लिंक मिल जाएगी और साथ ही आप प्लेलिस्ट में जाकर भी उन video को देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में जो बेल आइकन का बटन है उसे प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए, ताकि जब भी नया video अपलोड होता है तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और यदि आपको video अच्छा लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो इसे लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इस video का बेनिफिट मिल सके। तो बिना डिले किए video को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल 2010 में चार्ट ग्रुप्स को यहाँ से एक्सेस किया जा सकता है। In M S Excel 2010, in M S Excel 2010 chart groups can be accessed from, कहाँ से एक्सेस कर सकते हैं? व्यू टैब से, इंसर्ट टैब से, होम टैब से या पेज लेआउट टैब से। तो मैं एक video में आपको बता चुकी हूँ कि यदि आपके पास में लैपटॉप या पीसी और नहीं है बिल्कुल, तो यदि आपको मोबाइल भी है तो आप उसमें इसको डाउनलोड कर लीजिए, एक्सेल, पावर पॉइंट और उनके फीचर्स को वहाँ से आप देखने की कोशिश कीजिए, क्योंकि आप यदि इसको रटेंगे तो आपके माइंड से स्किप हो जाएगा। बट यदि आप इसको देख लेंगे और उसके बाद थोड़ी सी इसको प्रैक्टिस कर लेंगे तो ये बिल्कुल आपको मेमोराइज्ड हो जाएगा, तो आपके exam में बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी। तो इसको आप कहाँ से ले सकते हैं चार्ट को? आंसर हो जाएगा इसका इंसर्ट टैब, यानी कि यदि आपको चार्ट ग्रुप को डालना है, यानी चार्ट को आप यदि डालना चाहते हैं तो आपको कौन सी टैब पर क्लिक करना होगा? इंसर्ट। उसके अंदर आपको ऑप्शन दिखाई देगा चार्ट का, वहाँ से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। In M S Excel 2007 up to how many characters can be entered in each cell? M S Excel 2007 में प्रत्येक सेल में कितने कैरेक्टर एंटर किए जा सकते हैं? ध्यान रखिए, अब आपको ट्रिक कैसे ध्यान रखना है कि इसमें दो सेवन यूज़ होंगे, है ना, तो 32,767, तो थोड़ा सा ट्रिकी बन जाएगा कि आपको याद रहेगा सेवन में seven six seven, seven six seven, और आगे का कैरेक्टर ध्यान रखिए बत्तीस हज़ार सात सौ उनसठ। In MS Excel 2010, to protect or share a workbook, which of the following tabs can be accessed? MS Excel 2010 में एक वर्कबुक को प्रोटेक्ट या शेयर करने के लिए निम्नलिखित में से कौन से टैब को एक्सेस किया जा सकता है? View tab, review tab, file tab, page layout tab, यानी किसको शेयर करने के लिए आप टैब को एक्सेस कर सकते हैं। किसकी बात की जा रही है? अब ध्यान रखिए 2010 की बात की जा रही है, तो रिव्यू टैब को एक्सेस किया जा सकता है।
In MS Excel 2010, which of the following options will highlight cell that are greater than, less than, between or equal to values that you can specify? MS Excel 2010 में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प उन सेल को हाईलाइट करेगा जो आपके द्वारा निर्दिष्ट किए गए मानों से अधिक, कम बीच के या बराबर है? Top, bottom rules, data bars, highlight cells rules या कलर स्केल्स। तो देखिए बात क्या की जा रही है कि उन सेल्स को हाईलाइट करने का काम करेगा जो क्या काम कर रहा है कि या तो इससे ज़्यादा है या कम है या बीच के या बराबर है। एम एस एक्सेल्स में बात की जा रही है उन सेल्स को हाईलाइट करने का काम कर रहा है कि जो वैल्यू आपने सिलेक्ट करी है अब आपको चूज़ करना है कि मुझे इस वैल्यू से ज़्यादा वैल्यू को सर्च करना है तो वो उसको हाईलाइट कर लेगा, या कम वाली सिलेक्ट की तो कम वाली को कर लेगा, या कोई दो वैल्यू जैसे मान लीजिए थ्री और फाइव के बीच की वैल्यू को आपको सिलेक्ट किया है तो उसके बीच की जितनी भी वैल्यू होगी उसको सिलेक्ट करके बता देगी, या इक्वल्स टू, तो उसको कहा जाता है हाईलाइट सेल्स रूल। क्या कहा जाता है? हाईलाइट सेल्स रूल। नाम से ही समझ में आ गया है क्योंकि वो हाईलाइट करने का काम कर रहा है। In M S Excel 2010 the extensions for an Excel 2010 templates file is. M S Excel 2010 में एक एक्सेल 2010 टेम्पलेट फाइल के लिए एक्सटेंशन क्या होगा उसका extension? Dot X L T M, dot X L T X, dot X L S M या dot, dot X L S X. उसका एक्सटेंशन बताना है किसका? 2010 एम एस एक्सेल में एक एक्सेल टेम्पलेट फाइल के लिए। तो टेम्पलेट फाइल है तो टी तो बिल्कुल आएगा ही, एक्सेल के लिए यूज़ कर रहे हैं तो आप डॉट एक्सेल, एक्स और एल इसका हो गया। अब टेम्पलेट फाइल ली है आपने तो टी और इसका आ जाएगा X. In M S Word 2007 the quick tables has one built in option which is known as. M S Word 2007 में क्विक टेबल्स में एक बिल्ट इन ऑप्शन है जिसे इस प्रकार से जाना जाता है। क्विक टेबल्स में एक बिल्ट इन ऑप्शन होता है किसमें? 2007 M S Word equation table, matrix table, formula table या कैलेंडर टेबल। तो जो क्विक टेबल्स होती है उसमें एक बिल्ट ऑप्शन होता है बनाने के लिए, इसे कहा जाता है कैलेंडर।
टेस्ट लगाएँगे तो आपकी तैयारी और बेहतर हो जाएगी, आपको ये समझ में आएगा कि आपने अभी तक कितनी preparation की है। प्ले स्टोर से परीक्षा ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर दी हुई लिंक पर क्लिक करके भी इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर जाना है group 2, जैसे कि ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, टेस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऑप्शंस ओपन हो जाएँगे। तो देखिए यहाँ पर आपको मिल जाएगा group 2 sub group 4। इसके अलावा यहाँ पर दो ऑप्शन आपको दिखाई देंगे क्योंकि एक री exam है तो इससे पहले भी यहाँ पर टेस्ट सीरीज उपलब्ध करवाई गई थी। तो आप यहाँ पर क्लिक कीजिए group 2 sub group 4 दिसंबर स्पेशल, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने टेस्ट की जो लिस्ट है वो ओपन होकर आ जाएगी। यहाँ पर आपको फ्री डेमो टेस्ट भी उपलब्ध करवाया गया है जिसे आप देख सकते हैं कि किस टाइप के टेस्ट यहाँ पर दिए गए हैं। तो यदि आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये ओपन हो जाएगा फ्री डेमो टेस्ट। 180 मिनट्स का यहाँ पर टाइम दिया गया है, 200 क्वेश्चन है।
ईच क्वेश्चन वन मार्क्स है। अब पूरा यहाँ पर देखिए आपको एक एक ऑप्शंस एक एक कैटेगरी के बारे में बताया गया है कि किससे कितने क्वेश्चंस आएंगे। 25 हिंदी से, साइंस से 25, mathematics 25, general knowledge 25, English 25, computer knowledge 25, reasoning ability 25, general management 25। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो पूरा डिस्क्रिप्शन दिया गया है यानी एक एक कैटेगरी का, ये एवरेज करके दिया गया है, एक या दो क्वेश्चन ऊपर या नीचे हो सकते हैं। वैसे तो आप exam दे चुके हैं, आपको अनुमान होगा ही किस टाइप के क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे गए हैं। तो अब आपको क्लिक करना है स्टार्ट टेस्ट पर। तो जैसे आप इसको स्टार्ट करेंगे आपके सामने क्वेश्चंस ओपन होके आ जाएंगे। तो मैं आपको ये video ज़्यादा लंबा ना हो, क्वेश्चंस आप रीड करके इसके आंसर दीजिएगा। मैं आपको सिर्फ एक डेमो के तौर पर बता रही हूँ काव्य कितने प्रकार के कहे गए हैं। तो सपोज़ कीजिए हमने ये ऑप्शंस को चूज़ कर लिया, नेक्स्ट करते जाना है। अक्षरा पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से होता है, तो इस टाइप से आप इसको कर सकते हैं। अब आपको क्या करना है, जब आपका टेस्ट कंप्लीट हो जाए तो आप इसको चेक कर सकते हैं। यहाँ से आप इसको चेक कर सकते हैं कि जब आपका पूरा टेस्ट हो जाता है कि यदि हमारा कोई क्वेश्चन छूट तो नहीं गया है, तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। ऐसा ही आपने exam में भी देखा होगा, वहाँ पर भी इस टाइप के ही ऑप्शन दिए हुए होते हैं। साइंस एक एक कैटेगरी का ऑप्शन उपलब्ध है इसमें भी, टेस्ट के अंदर भी। तो आप देख सकते हैं कि कोई क्वेश्चन आपका छूट गया है या आपने मार्क किया है इसको बाद में देखने के लिए, या किसी का अनआंसर्ड आपने किया है, या किस क्वेश्चन पर आप एक्टिव हैं। जब आपका टेस्ट पूरा हो जाता है तब आपको इस ग्रीन बटन सबमिट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको दिख जाएगा कि आपने कितने कितने क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं, कितने के आंसर नहीं दिए हैं और कितने क्वेश्चंस को विजिट अभी तक नहीं किया है। आप आपको इसको सबमिट करना है तो सबमिट कर दीजिए आप यहाँ से। इसके बाद आप अपना रिजल्ट स्क्रीन पर देख पाएंगे कौन सी रैंक रही है आपके, जितने भी स्टूडेंट ने अभी तक इस टेस्ट को अटैम्प्ट किया है उसमें आपकी रैंक ये यहाँ पर बता देगा कितने क्वेश्चन करेक्ट हैं, कितने अनकरेक्ट हैं। अब आपकी रैंक क्या है और यहाँ से आपने जो टेस्ट अटैम्प्ट किया है उसके आंसर भी आप सी आंसर पर क्लिक करके देख सकते हैं। एक एक पोर्शन का ये रिजल्ट बता देगा आपको। इस टाइप से आप क्लिक करके इन पे देख सकते हैं। यहाँ पर भी आपका बता देगा कि आपका टॉपर कंपैरिजन कितना रहा है, किसकी रैंक फर्स्ट रही है, कितने कितने क्वेश्चंस अटैम्प्ट किए हैं। तो सी आंसर पर यदि आप क्लिक करते हैं तो ये आपको पूरे आंसर्स बता देगा। देखिए फ्रेंड्स, यदि आप इस टेस्ट सीरीज़ को फ्रेंड्स यदि आप इस टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन करना को ज्वाइन करना चाहते हैं और इसे परचेस करना चाहते हैं तो आपको क्लिक करना होगा अनलॉक कोर्स पर। जैसे ही अनलॉक कोर्स पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा pay at once rupees two hundred ninety nine. But यदि आप यहाँ पर यदि आप मेरा कूपन कोड दांगी फिफ्टी यूज़ करते हैं तो आपको यहाँ पर फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। देखिए जो टेस्ट सीरीज़ 299 की थी अब वो आपको मिलेगी 149 में। तो फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट ज़रूर लगाइए ताकि आपकी प्रिपरेशन और बेस्ट हो सके और आपके सिलेक्शन के ज़्यादा से ज़्यादा चांस बढ़ सके। तो इस टाइप से आप इस टेस्ट सीरीज़ को परचेस कर सकते हैं। फ्रेंड्स जैसा कि स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा ये मेरा कूपन कोड है। तो टेस्ट ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर लगाइए और अपनी तैयारी को बेहतर कीजिए।
एम एस वर्ड 2010 में एक परफॉर्मेंस को रिपीट या रीडू करने के लिए उपयोग की जाने वाली शॉर्ट कुंजी है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको ऑलरेडी एम एस एक्सेल और एम एस वर्ड की जो शॉर्ट की है उसका video प्रोवाइड करवा चुकी हूँ। यदि आपने उस video को अभी तक नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए group 2 sub group 4 की, उसमें आपको ये video मिल जाएगा और इसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगी, जिसके थ्रू भी आप उस video को देख सकते हैं। तो देखिए, रीडू के लिए क्या होगी, वर्ड की बात की जा रही है तो ये हो जाएगी कंट्रोल वाई, और अंडू के लिए होती तो एक्स यहाँ पर यूज़ करते हैं हम कंट्रोल के साथ में प्लस एक्स, कंट्रोल और एक्स प्रेस करना होता है, और यदि रीडू करना है तो आप ध्यान रखिए वाई आपको प्रेस करना होगा। टेक्स्ट हाईलाइट कलर में निम्नलिखित में से कौन सा रंग उपलब्ध नहीं है? जब टेक्स्ट को हाईलाइट करते हैं तो उसमें से ऐसा कौन सा कलर है जो आपको ऑप्शन में नहीं होता है? गहरा पीला, काला, बैंगनी, ना-, नारंगी। तो काला, बैंगनी, पीला सारे कलर्स अवेलेबल होते हैं, बट टेक्स्ट को हाईलाइट करने के लिए नारंगी कलर उपलब्ध नहीं होता है। Which one of the following option is not a proper method to view a document? निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प एक डॉक्यूमेंट को देखने के लिए उचित तरीका नहीं है? नहीं ये पूछा है कि आपके पास जो डॉक्यूमेंट है यदि आप उसको देखते हैं तो वो अच्छा ऑप्शन नहीं है। फुल स्क्रीन रीडिंग, तो इसमें फुल स्क्रीन करके आप पूरे डॉक्यूमेंट को अच्छे से देख सकते हैं। वेब लेआउट, इसमें भी आपको पूरा दिखाई देगा जो आपने डॉक्यूमेंट क्रिएट किया है। थंबनेल व्यू और प्रिंट लेआउट में भी जो आपने क्रिएट किया है, यदि आप उसको प्रिंट लेना चाहते हैं तो प्रिंट की तरह वो आपको ऑप्शन दिखाएगा कि किस टाइप से आपका जो डॉक्यूमेंट है वो आपको विजिबल होगा। बट जो थंबनेल व्यू होता है वो एक तरीका नहीं है जिसके थ्रू आप इसको देख पाएँ अपने पूरे डॉक्यूमेंट को। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। एम एस वर्ड 2007 में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प उपलब्ध नहीं, कौन सा ऑप्शन नहीं है? Split cells, split tables, merge cells या मर्ज टेबल। तो मर्ज टेबल ऑप्शन जो होता है वो प्रेजेंट नहीं होता है। Which one of the following option is not available in M S Word 2007 में कौन सा ऑप्शन अवेलेबल नहीं होता है? जो विकल्प आपके सामने है उसमें से कौन सा ऑप्शन 2007 एम एस वर्ड में नहीं होता है? Split cells, split table, merge cells या मर्ज टेबल। तो देखिए जो सेल है उसको भी आप स्प्लिट कर सकते हैं, टेबल को भी स्प्लिट कर सकते हैं और सेल्स को भी आप मर्ज भी कर सकते हैं और स्प्लिट भी कर सकते हैं, बट टेबल को आप मर्ज नहीं कर सकते। ये जो ऑप्शन था 2007 में अवेलेबल नहीं था, ये ध्यान रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the which of the following works both as an input and output device. दोनों की तरह जो काम करता है, इनपुट की तरह भी और आउटपुट की तरह भी। तो क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि कौन सा ऐसा उपकरण है जो इनपुट और आउटपुट दोनों ही है। कीबोर्ड, मॉडल, प्रिंटर या जॉयस्टिक्स। तो जो मॉडेम होता है, हिंदी में इसका जो वर्ड है वो गलत लिखा है, मॉडेम इनपुट की तरह भी काम करता है और आउटपुट की तरह भी काम करता है। Which one of the following is not an example of storage device? Storage device का उदाहरण कौन सा नहीं है? Hard disk drive, mouse, floppy disk drive और सीडी ड्राइव। तो ड्राइव ड्राइव जहाँ पर भी ऑप्शन में लगा रहे, थोड़ा सा एक ट्रिकी है कि ये जनरली क्या स्टोरेज करने का ही काम करते हैं, चाहे वो फ्लॉपी हो, सीडी हो या हार्ड डिस्क हो। बट माउस क्या है, स्टोरेज डिवाइस नहीं है।
एएलयू का फुल फॉर्म क्या है? काफ़ी सारी एग्जाम्स में पूछा गया है सीपीयू का, एएलयू का फुल फॉर्म और इसका फंक्शंस, तो ये बिल्कुल आप रट ले इस क्वेश्चंस को। पूरा फॉर्म पूछा गया, application logic unit, array logic unit, array logic unit या अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, तो ये इसका फुल फॉर्म हो जाएगा arithmetic logic unit. M S Word 2007 में ए फोर शीट की लंबाई और चौड़ाई क्या होती है? तो ए फोर शीट जिसे हम कहते हैं, जो वाइट कलर के पेजेस आते हैं आपने देखे होंगे, जनरली उन्हें ए फोर शीट कहा जाता है। तो एम एस वर्ड 2007 में पूछा गया है कि इसकी लेंथ और ब्रेथ कितनी है। तो 8.27 इंटू 11.69, बिल्कुल माइंड में रख लीजिए इसको, कितना डिफरेंस है 8 11, बिल्कुल माइंड में रख लीजिए आप 8 और 11, तो इससे थोड़ा सा आपको क्या माइंड में याद रहेगा इसकी लंबाई और चौड़ाई 8.27 into 11.69। M S Word 2000, the action control plus B makes the text blanks in the M S Word 2007। M S Word 2007 में action control plus B text को क्या बना देता है? यदि आप कंट्रोल प्लस बी करेंगे तो उससे क्या होगा? तो जैसा मैंने आपको बताया है कि जो शॉर्ट की वाले video है उसमें ये आप, यदि आपने उन video को देखा है तो आपको बिल्कुल क्वेश्चन देखते से ही इसका आंसर समझ में आ चुका होगा। बी मीन्स मैंने आपको बताया था बोल्ड, तो ये क्या बना देता है ऑप्शंस को, जो भी आपने सिलेक्ट करा उसको बोल्ड कर देता है, यानी वो जो वर्ड है वो डार्क कलर के हो जाए। जैसे आपने मान लीजिए ए लिखा था और इसको यदि आप बोल्ड करते हैं तो ये और डार्क हो जाएगा इस टाइप से। तो फ्रेंड्स इस video में इतना ही। इसी टाइप के video आपको इस चैनल पर मिलते रहेंगे, तो चैनल के साथ बने रहिए। Thank you so much for watching this video.